एक प्रोलॉन्ग्ड Unconsciousness की वह स्टेज है जो पूरे परिवार को डिस्टर्ब कर देती है। व्यक्ति, परिवार ये समझ लेता है कि अब हमारा जो ये हमारा अपना है यह बहुत दिन इस दुनिया में नहीं रह पाएगा। निश्चित रूप से ये मेडिकल इमरजेंसी है साथियों, लेकिन Homeopathy में कहीं ना कहीं इसका रोल है। हम प्रयास करेंगे आपकी इस मुश्किल को अपनी तरफ से कुछ आसान करने का। नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे एक मेडिकल इमरजेंसी की। एक मेडिकल इमरजेंसी होती है Coma. मरीज Coma में होता है, लगभग मरणासन्न होता है। तो आज हम बात करेंगे उसी स्थिति की और आपको बताएंगे Homeopathy में कुछ कारगर होम्यो दवाएं। लेकिन दवाएं बताने से पहले साथियों बता दें वास्तव में Coma होता क्या है। Coma साथियों आपके Unconsciousness, किसी मरीज के Unconsciousness की वो प्रोलॉन्ग्ड स्टेज होती है कि बहुत लंबे समय तक जब आदमी होश में नहीं रहता है, उसकी ब्रीदिंग इरेगुलर हो जाती है, उसके हाथ पैर काम नहीं करते हैं, उसके ब्रेन के रिफ्लेक्सेस अनइवन हो जाते हैं और वह लाइफ सपोर्ट पे आ जाता है। तो यह जो स्थिति होती है साथियों, यही Coma की स्थिति होती है। बात कर लेते हैं साथियों सिम्टम्स की। Coma के सिम्टम्स साथियों, Coma के सिम्टम्स, मरीज अनकॉन्शियस रहता है, मरीज के हाथ पैर का वर्क नहीं करते हैं, वो एक तरह से पैरालिसिस वाली स्थिति में पड़े रहते हैं, बिल्कुल कोई रिस्पांस नहीं होता किसी स्टिमुलाई का। मरीज की हार्ट बीट अनइवन हो जाती है, मरीज की सांस अनइवन हो जाती है, मरीज का जो ब्रेन के सिग्नल्स होते हैं वह अनइवन हो जाते हैं। तो यही सिम्टम्स होते हैं इस प्रोलॉन्ग्ड Unconsciousness के। कारणों की बात कर लेते हैं साथियों। Coma का कारण सबसे बड़ा तो ट्रॉमा इंजरी ही होता है, उसके अलावा डायबिटीज़ हो जाता है, ब्रेन डिसऑर्डर हो सकते हैं, कोई भी नर्वस डिसऑर्डर हो सकता है। इस तरह से तमाम कारण हो सकते हैं Coma के। एक गंभीर समस्या है साथियों, मेडिकल इमरजेंसी है, ज़्यादा मरीज अस्पताल में ही एडमिट रहता है, लेकिन एक समस्या है, परेशानी है, तो मेरे मन में आया इस पर भी वीडियो बनाया जाए। दवाएं साथियों निश्चित रूप से केवल सपोर्ट के लिए हैं, यह किसी भी एलोपैथिक ट्रीटमेंट या आपका मरीज़ Coma में आ गया है उसको एलोपैथिक ट्रीटमेंट को सब्स्टिट्यूट करने का विकल्प कतई नहीं है।
लेकिन क्योंकि एक बीमारी है और अगर Homeopathy में दवाएं हैं तो मेरी ड्यूटी है आपके सामने उन दवाओं को लाने की। हम वही दवाएं आपके सामने लेकर आते हैं, बताते हैं आपको Coma से मरीज के इस Unconsciousness के स्टेज को बाहर निकालने की कुछ होम्योपैथिक दवाएं। एक स्थिति साथियों आती है कि मरीज को लंग्स के सिम्टम रहे हों, मरीज के बहुत जकड़न रही हो और वह Coma में चला गया हो। तो अगर यह स्थिति है साथियों कि मरीज के जकड़न रही हो सीने में बहुत ज़्यादा और वह Coma में चला गया हो और उसको खांसी का उसमें सिम्टम हो, तो Homeopathy में इस स्थिति से मरीज को Coma से बाहर लाने की एक बहुत अच्छी दवा है और दवा का नाम है एंटीम टार्टेरिकम। आप एंटीम टार्ट 200 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसे मरीज को दे सकते हैं जो Coma में है या गया है और उसको सीने में बहुत जकड़न और खांसी रही है, यह सिम्टम है तो Coma में एक संभावना है कि एंटीम टार्ट काम करके देके आपके मरीज को जल्दी ठीक करे। एक साथियों स्थिति आती है कि किसी का मरीज Coma में हो और उसको एक सिम्टम रहा हो कि उसको पेशाब इनवॉलेंट्री निकल जाती हो, तो अगर यह स्थिति हो कि पेशाब पे मरीज का कंट्रोल ना रहा हो और वह Coma की स्थिति में चला गया हो, तो आपके ब्रेन को उस स्थिति में स्टिमुलेट करने की एक बहुत कारगर दवा है ओपियम। आप ओपियम 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। यह दवा आपके ब्रेन को स्टिमुलेट करेगी और आपको स्वास्थ्य लाभ देगी। एक स्थिति साथियों किसी मरीज को आई हो कि वह Coma में चला गया हो, उससे पहले एपिलिप्सी के बहुत अटैक पड़ते हो, उसको कन्वल्जेंस बहुत आते हो, तो अगर मिर्गी के दौरे किसी को पड़ते हैं, एपिलिप्सी के कन्वल्जेंस आते हैं और वह Coma में चला गया है, तो उस स्थिति को ठीक करने की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है एसिड हाइड्रोसियानम। आप एसिड हाइड्रोसियानम 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसे मरीज को दे सकते हैं जो कि Coma में चला गया हो और उसको हिस्ट्री रही हो एपिलेप्टिक अटैक कन्वल्जेंस की। यह दवा एसिड हाइड्रोसियानम उनके इस सिम्टम पे एक्ट करके नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करके मरीज को लाभ दे सकती है। एक स्थिति आ गई हो कि मरीज Coma में उस स्थिति में चला गया हो कि बिल्कुल वह एग्जॉस्टेड हो गया हो, बिल्कुल थक चुका हो, इतना उसने संघर्ष करा हो, मेहनत करी हो और वह Coma उसके बाद हो, उसकी हिस्ट्री बहुत मेहनत की कर्मठ योगी वाली हिस्ट्री रही हो, तो अगर यह स्थिति है साथियों तो इस स्थिति में ठीक करने की इसकी दवा है जिंकम मेटालिकम। आप जिंकम मेट 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार दे सकते हैं। यह दवा इससे मरीज को स्वास्थ्य लाभ देगी और मरीज को स्वस्थ रखेगी। यदि साथियों मरीज Coma में गया है मेनिंजाइटिस के कारण, तो उस स्थिति को ठीक करने की Homeopathy में एक संभावित दवा है जिसका कि नाम है जेल्सीमियम सेमीपर्वाइनम। जेल्सीमियम सेमीपर्वाइनम 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार आप ऐसे मरीज को दे सकते हैं जो मेनिंजाइटिस के कारण Coma में गया है। यह दवा उसको एक ठीक करने की एक उम्मीद की किरण अवश्य बनेगी।
एक साथियों स्थिति आती है कि मरीज को सन स्ट्रोक पड़ा और वो Coma में चला गया और धूप का उसे बहुत ज़्यादा धूप का एक्सपोजर रहा हो भरी गर्मी में और वो Coma में चला गया हो, तो अगर सन स्ट्रोक के कारण मरीज Coma में है तो उस स्थिति को ठीक करने की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है ग्लोनाइन। ग्लोनाइन 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसे मरीज को दी जा सकती है जो Coma में गया हो सनलाइट के कारण। यह दवा उसको स्वास्थ्य लाभ दे के उसको स्वस्थ करेगी। एक स्थिति आती है साथियों, मरीज को ब्रेन हैमरेज हुआ हो और वह Coma में गया हो, तो अगर यह सिम्टम है कि Unconsciousness की स्थिति में, प्रोलॉन्ग्ड Unconsciousness की स्थिति में मरीज ब्रेन हैमरेज के कारण गया हो, तो इस स्थिति को ठीक करने की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है हेलीबोरस नाइगर। हेलीबोरस 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसे मरीज को दी जा सकती है। यह दवा उस मरीज को स्वास्थ्य लाभ दे के स्वस्थ रखेगी। एक सिम्टम आता है साथियों, मरीज को गुस्सा बहुत आता हो, उसकी हिस्ट्री बहुत गुस्से की रही हो और वह Coma में अब हो, तो अगर किन्हीं भी कारणों से वह Coma में गया हो लेकिन उसकी हिस्ट्री बहुत गुस्से की रही हो, तो उस स्थिति को ठीक करने की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है बूफो राना। बूफो 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार आप ऐसे मरीज को दे सकते हैं। इससे वह वापस कॉन्शियसनेस की स्टेज में आएगा और स्वास्थ्य लाभ प्राप्त करेगा। एक साथियों Coma की स्थिति आती है कि मरीज के जब हाथ पैर हिलाओ तो वो थोड़ा कॉन्शियस स्टेट में आ जाता है, लेकिन फिर वह अनकॉन्शियस चला जाता है। तो अगर यह स्थिति है साथियों कि थोड़ा बहुत उसको शेकिंग से वह कॉन्शियसनेस में आता है और उसके बाद फिर वह अनकॉन्शियस में चला जाता है, तो इस स्थिति की Homeopathy में बहुत अच्छी दवा है टेरीबिंथ। आप टेरीबिंथ 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसे मरीज को दे सकते हैं। यह दवा उस स्थिति में मरीज को लाभ देगी और स्वस्थ रखेगी। एक स्थिति आती है साथियों कि मरीज बहुत दारू पीने वाला हो, बहुत बड़ा ड्रिंकर्ड हो और वह Coma में चला गया हो, तो अगर यह स्थिति है साथियों कि अल्कोहल के एक्सेसिव इंटेक के बाद मरीज Coma में हो, तो उस स्थिति को ठीक करने की Homeopathy में बहुत कारगर दवा है रैननकुलस बल्बोसस। रैननकुलस बल्बोसस 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसे मरीज को दी जा सकती है जो कि बहुत क्रॉनिक ड्रिंकर्ड अपने समय का रहा हो और आज वह Coma में चला गया है। यह दवा उसको स्वास्थ्य लाभ देगी और उसके नशे की आदत को भी छुड़ाएगी और उसको स्वस्थ रखेगी। ये साथियों को दवाएं थी Coma के विषय में। एक ये मेडिकल इमरजेंसी है साथियों। मैं दुआ करूंगा, भगवान से प्रे करूंगा कि आपका मरीज जल्दी से सही हो। दवाएं साथियों जो हमने बताई हैं कारगर दवाएं हैं, लेकिन मैं निवेदन करूंगा कि कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से प्रिस्क्राइब कराए मत लीजिएगा। मन में कोई क्वेरी हो तो व्हाट्सएप करिएगा हमारे व्हाट्सएप नंबर पे, प्रयास करेंगे आपकी बात का जवाब दे सकें। निवेदन करेंगे साथियों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, अपने चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो यूं ही प्राप्त करते रहिएगा।
आपका साथियों हमारे साथ इतनी देर रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।